दुंगरगर बागरे कसा धान खरीदी केंद्र में तॉल में गरबड़ी एक से डेड़ किलो जादा तॉला जा रहा है धान किसानों की मेहनत की कमाई को लूट रहे हैं प्रबंधक सभी किसानों से 72,760 किलो धान खरीदी किये गया है जिसमें प्रतिक कट्टे में डेड़ से दो किलो जादा धान लिया गया है भ्रष्ट अथिकारी और भ्रष्ट सिस्टम से प्रबंधक माला माल किसान कर्च में जोंगरगर अनुभाग्य अधिकारी सुस्त किसानों और मीडिया द्वारा फोन के माध्यम से बार बार शुकायत देने पर कोई कारवाई नहीं किया जा रहा है दोंगरगर अनुभागय अधिकारी इनके इनी रवये के कारण किसान लिखित में शुकायत नहीं करते हैं आज किसान मीडिया की माध्यम से अपनी बात रख रहे हैं मिली प्राप्त सूशना सूत्रों की जानकारी से और कुछ किसानों के द्वारा बताया गया प्रबंधक के नीचे काम करने वाले केदार नाम का लिखिक और कुछ लोग किसानों को परिशान करते हैं एलबी नगर तहसीलदार को फोन के माध्यम से शुकायत करने पर जल्द कारवाई की अश्वासन दिये हैं किसान का थान तो उथर भी त्यो गेली के शान में कतिक धान के में अभी सोनके नक्सान के नुक्सान तो कौन से सुसाइटिम धान बेचेबरा हास बागर कसा के कटल अक सोपचीश तो यहां जो तो अन्य होते पां कथ दो बने अधा निकला थे कुंगा एक गैधा निकला अब एक किलो देड़ किलो ओपरा निकला है नहीं हाओ यह मदन लाल जो किसान है उनका दान आप तौल रहे थे तो यह दुबारा से तौला गया कितना ऊपर निकला आपके सामने अपनी तौला यह उस तान को एक किलो एक किलो यह तो धेड़ किलो रखा है नहां पर दो बार्दाना और आधा किलो एस्ट्रा है पासिंग भी रखा बताओ इसको एक बारदाने का अधा किलो एक बोरे का पासिंग है कटे का और यह आधा किलो और देढ़ किलो एक्ष्ट्रा ब्रोंगर गड़ से अनील सिन्हा की रिपोर्ट पस लिखते रहे सीजी विजन टीवी